मेरे प्यारे नन्हे मुन्ने साथियों, आज हम आपके लिए लाए हैं पुराने दिए से बनाए हुए आकर्षक सजावट की कलश। तो चलिए देखते हैं हमें क्या क्या सामान चाहिए। हमें चाहिए तीन पुराने दिए, हरे रंग का कागज़ का टुकड़ा, दो पानी के बोतल के ढक्कन, रंग, पोस्टर कलर, पानी, ब्रश, कैंची, फेविकॉल और सजाने के लिए जरी की पुरानी लेस। तो सबसे पहले हम हरे रंग की एक कागज़ का छोटा सा टुकड़ा लेंगे। अब इस टुकड़े को इस तरह से मोड़ेंगे। मोड़ने के बाद हम कैंची से इसे पत्ते के आकार में काटेंगे। ध्यान से देखिए किस तरह काटना है। आप भी आराम से काट सकते हैं इसे। एक दिए में ब्रश की सहायता से पीले रंग लगाइए। अब इस बोतल के ढक्कन को फेविकॉल की सहायता से दिए के नीचे इस तरह जोड़ दीजिए। अब बचे हुए दोनों दिए को फेविकॉल की सहायता से इस प्रकार जोड़िए। ध्यान रखिए कि दोनों दिए के मुंह बराबर हो। अब जुड़े हुए दिए को रंग लगाइए। कटे हुए पत्तों को एक एक करके फेविकॉल की सहायता से हम इस तरह लगाएंगे। अब पत्तों के बीचों बीच थोड़ी सी फेविकॉल लगाकर दूसरी वाली बोतल की ढक्कन को इसमें हम चिपका देंगे और फिर थोड़ी सी और फेविकॉल लेकर उसके बोतल के ढक्कन के ऊपर भी थोड़ा सा फेविकॉल और लगा देंगे और उसमें हम अपना पीला वाला दिया इसमें चिपका देंगे इस तरह। अब हम जड़ी या गोटे की सहायता से इसमें डिज़ाइन करेंगे इस तरह। आप फेविकॉल से चिपका सकते हैं जैसे मैंने चिपकाया है, ठीक है। आप अपनी मनपसंद की जड़ी हो या गोटा हो, जैसा भी हो, इसमें इस तरह चिपकाने से आपका ये देखने में और सुंदर हो जाए। अब आपका कलश वाला दिया बनकर तैयार हो गया। आप बड़ों की सहायता से इसमें तेल और बत्ती लगाकर इसको जला सकते हो। देखो कितना सुंदर लग रहा है। करोगे ना आप भी? बत्ती जलाते समय बड़ों का सहायता अवश्य लें। धन्यवाद।